Hello my dear friends and students, welcome to English Max. हम लोग कर रहे थे mts के previous paper English के, और एक पेपर में हम लोग कर चुके हैं। ये पेपर किस समय का है? 2021 का जो mts का पेपर हुआ था उसी का पेपर है, और ये हुआ था 5 July 2022 को, ठीक है। 2021 में हुआ नहीं था, पेपर 21 का है, और एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था 5 July 2022 को, जिसमें से शिफ्ट 1 का पेपर हम लोगों ने कल किया था। आज करने जा रहे हैं शिफ्ट 2 का पेपर। तो आज हमारा पेपर सेट कौन सा है? दूसरा वाला practice set है, ठीक है। तो इस पेपर सेट के साथ आपका PDF अटैच्ड है। PDF आप लोगों ने सॉल्व कर लिया होगा, और PDF सॉल्व करने के बाद ही डिस्कशन करने में मज़ा आएगी। कल वाले में हम PDF लगाना भूल गए थे, ठीक है। तो क्वेश्चन फिलहाल तो आपको दिख ही गया होगा। हालांकि अब मैंने वो कल वाला भी PDF अटैच कर दिया है कल वाले के साथ, और आज वाला आज वाले के साथ, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं हम लोग आज का अपना डिस्कशन। और देखो ये पहला क्वेश्चन जो है किससे रिलेटेड है? पहला क्वेश्चन है साइनोनिम का, ठीक है। साइनोनिम किसका पूछ रहा है इन्होंने? हम्बल का साइनोनिम पूछा है। हम्बल का मतलब क्या होता है? कोई आदमी बहुत ही विनम्र होता है, बहुत ही शालीन होता है, बड़ा ही पोलाइट होता है, ठीक है। साइनोनिम पूछा, ठीक। तो हम्बल का जो साइनोनिम हो जाएगा वो एक हो सकता है पोलाइट, ठीक है, पोलाइट होता है, पोलाइट मतलब बड़ा विनम्र हो जाता है। और एक इसका साइनोनिम होता है मॉडेस्ट, बहुत ही विनम्र, ठीक है। तो पोलाइट, मॉडेस्ट, इनमें से कौन सा मिल जाता है देखते हैं। तो बोल्ड का मतलब क्या होता है? बोल्ड मतलब साहसी होगा, ये होगा नहीं। असर्टिव का मतलब जानते हैं? असर्टिव मीनिंग लिखने लायक है, लिख देता हूँ, आप लोग नोट कर लीजिएगा। असर्टिव का मतलब होता है ना दबंग टाइप का, दबंग समझ रहे हैं ना, बहुत ही मतलब कमांडिंग, बहुत ही कॉन्फिडेंट होता है, दबंग टाइप का आदमी असर्टिव कहा जाता है। बोल्ड बहुत हिम्मती साहसी होता है। मॉडेस्ट, ये देखो हमने कहा था मॉडेस्ट मिल गया, तो हमारा आंसर यही होगा, हम्बल का साइनोनिम यही होगा। इनएक्टिव जो होता है ना, इनएक्टिव मतलब होता है निष्क्रिय, एक्टिव का अपोजिट होता है। कोई ऐसा आदमी जो बहुत मतलब ऐसे ही पड़ा रहता है, ढीला ढाला सा, सुस्त सा, इसको निष्क्रिय, निष्क्रिय कहते हैं हम लोग, ठीक है। तो हमारा आंसर जो है इसमें का वो हो गया थर्ड वाला। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 में है क्या जी? देखो ये है Error का क्वेश्चन। हम्म, देखो यहाँ अगर ऐसे मिल गया ना लिखा हुआ नो Error, तो इसका मतलब ये Error का क्वेश्चन है। अब Error पकड़ने के लिए आपको क्वेश्चन पढ़ना पड़ेगा। क्वेश्चन पढ़ो, southern states has made an impressive comeback in the latest rankings. अब ठीक है, सदर्न स्टेट्स, ये आपका सब्जेक्ट हो गया। स्टेट्स ध्यान देना, स्टेट्स प्लूरल है कि नहीं है, ये देखो स्टेट्स लिखा है, प्लूरल है कि नहीं है, स्टेट्स है। और ये क्या लिखा हुआ है, सिंगुलर वर्ब लगी है हैज, तो स्टेट्स प्लूरल है, हैज सिंगुलर है। यहाँ होना क्या चाहिए था, यहाँ होना चाहिए था हैव, ठीक है ना। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की मिस्टेक है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब। तो हमारा ये सब्जेक्ट क्या है, प्लूरल सब्जेक्ट है, ठीक है, उसके साथ वर्ब कैसी लगानी चाहिए हमको, प्लूरल लगानी चाहिए, ठीक है। तो जो Error होगी, आंसर होगा कहाँ सा, हैज वाले पार्ट में। तो हैज वाला पार्ट किस में दिया हुआ है, ये दिया है हैज मेड। तो आपका आंसर कौन सा हो गया, फोर वाला हो गया, इसी वाले पार्ट में Error है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। तो क्वेश्चन नंबर टू में देखो क्या दिया है, दिया है इसमें मिस स्पेल्ट वर्ड। अच्छा, मिस स्पेल्ट वर्ड्स, ध्यान देना यहाँ पे क्या लिखा है, वर्ड्स। वर्ड्स का मतलब क्या हुआ, एक वर्ड नहीं, एक से ज़्यादा वर्ड होंगे जो इस, जिसकी स्पेलिंग इसमें गलत हो सकती है, ठीक है। एक वर्ड वाली स्पेलिंग नहीं है, ये सेंटेंस में एक स्पेलिंग गलत पूछ रहे हैं और एक सिंगल वर्ड की गलत पूछ रहे हैं, तो आगे मिलेगा आपको क्वेश्चन। ये सेंटेंस में गलत पूछ रहे हैं, तो यहाँ देखो पहले ये लिखा है एवरीवन, तो एवरीवन की स्पेलिंग गलत है जी, क्योंकि एवरीवन में स्पेलिंग होती है E V R Y, every ऐसे होता है ना, E V E R Y, तो एवरीवन गलत है एक। Everyone was talking, talking and laughing, laughing की स्पेलिंग गलत हो गई, ठीक है, ये लाफिंग गलत हो गई, ठीक है, ड्यूरिंग द ट्रिप. तो लाफिंग की स्पेलिंग क्या होती है, L A U G H, L A U G H होगा, ठीक है, थोड़ी सी स्पेलिंग लिखने में गड़बड़ हो गई, एल ए यू और ये जी एच होगा, इसमें I N G लगेगी, ठीक है, ऐसे बनेगा। एवरी वन वाज, एवरी वन की ये होगी, लाफिंग की ये होगी, बाकी तो सही है। ड्यूरिंग द ट्रिप में कोई गड़बड़ नहीं है और वॉकिंग टॉकिंग में भी कोई गड़बड़ी नहीं है। तो हमें एवरी वन की स्पेलिंग पहले देखनी है कौन सी, ये वाली एवरी वन सही है, ये वाली एवरी वन सही है, ये वाली एवरी वन भी सही है, ये वाली एवरी वन गलत हो गई, तो ये हो गया इसमें हमें यहाँ से। और लाफिंग से देख लेते हैं, L A U G H I N G, ये L A U G H नहीं है, एच जी लिखा हुआ है तो गलत हो गया, ठीक है। दूसरे में L A U G H I N G है तो ये ठीक है, ये वाला लाफिंग गलत हो गया और ये वाला, ये वाला लाफिंग सही होकर भी क्या करेगा, यहाँ तो गलत हो चुका है ना। तो फिलहाल हमारे तीन में गलतियाँ निकल चुकी हैं, अब एक केवल ऑप्शन बचा आपका टू वाला, ठीक है, बाकी सब में कोई ना कोई गलती निकली। तो ये इसमें एवरीवन की भी सही है, लाफिंग की भी सही है। अब आपका आंसर कौन सा हो गया, टू हो गया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री हुआ। ज़रा ध्यान रखिएगा इसमें, अगर जानते हैं आप लोगों से एग्जाम में क्या मिस्टेक हो सकती है, जैसे आपने एवरीवन को देखा, ठीक है, एवरीवन को देखते ही अब इसमें कहीं से एक वर्ड मार दिया तो वो गलत हो जाएगा। इसमें पूरा चेक करना पड़ेगा यहाँ से यहाँ तक क्या मिस्टेक है, तो मिस्टेक एक है और ये दो है, तो मल्टीपल मिस्टेक्स हो सकती हैं, क्योंकि यहाँ लिखा था मिस स्पेल्ट वर्ड्स, तो मल्टीपल मिस्टेक हो सकती है। तो पूरा सेंटेंस पढ़ के जितनी भी गलतियाँ होंगी स्पेलिंग की, उन सारी स्पेलिंग्स को सही करना पड़ेगा और वो ऑप्शन जिसमें सारी स्पेलिंग्स सही होंगी वही आपका आंसर होगा, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। ये तो स्ट्रेटजी की बात हो गई, हमें कैसे करना है इस तरह के क्वेश्चंस को। अब आते हैं फोर में इडियम दिया हुआ है, ठीक है। इडियम क्या है? लायंस शेयर। लायंस शेयर का मतलब क्या हुआ? जैसे मान लो एक इमेजिन करो, एक सिचुएशन इमेजिन करो, वैसे लायन हिस्सा बांटता नहीं है, पर सपोज करो कि एक लायन है और एक फॉक्स है और एक वुल्फ है, तीन लोग हैं, ठीक है। कौन कौन? एक लायन है, एक फॉक्स है और एक वुल्फ है। तीनों मिलके शिकार करते हैं एक किसी चीज़ का। शिकार करेंगे तो इसमें सबसे ज़्यादा जो शिकार है उसका ज़्यादा कौन खाएगा? लायन खाएगा कि फॉक्स खाएगा कि वुल्फ खाएगा? जाहिर सी बात है ये जंगल का राजा है, अगर उसको ज़्यादा नहीं खाएगा ना तो ये लोगों को भी निपटा देगा। तो जाहिर सी बात है कि लायन का जो हिस्सा होगा वो कितना होगा? इतना तो लायन खा जाएगा, ये इतना पूरा इसका हो जाएगा, इतने में वुल्फ और फॉक्स खाएं अपना। तो वुल्फ और फॉक्स वाले में भी वुल्फ बड़ा वाला लेगा, फॉक्स को मिलेगा छोटा वाला, ठीक है। तो लायंस शेयर का मतलब क्या हुआ? बड़ा वाला हिस्सा, बिगेस्ट शेयर। तो क्या होगा? द लार्जेस्ट पोर्शन, यस यही लार्जेस्ट पोर्शन होगा। द इंटायर अमाउंट नहीं, पूरा नहीं, पूरा नहीं, पूरा नहीं होगा, पूरा नहीं होगा, बड़ा वाला हिस्सा होगा। स्मॉलेस्ट पार्ट तो लायन ले ही नहीं सकता है। नो पोर्शन बिल्कुल ऐसा हो ही नहीं सकता, लायन की बेइज्जती हो जाएगी। तो लार्जेस्ट पार्ट होगा। अब आप ये भी ना सोचिएगा कि इंटायर अमाउंट, ये भी नहीं हो सकता है, वो गलत हो जाएगा, सबसे बड़ा वाला हिस्सा होगा, ठीक है। तो अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर फाइव देखने से लग रहा है कि Error का क्वेश्चन है, ठीक है, है भी Error का। देखो यहाँ से एक वर्ड देखता हूँ मैं, यहाँ से मिल जाता है हमको कि इसमें करना क्या है, ठीक है। अगर नो Error का ऑप्शन दिया है इसका मतलब Error का क्वेश्चन हुआ। हम्म, तो लिखा है मरीन वेजिटेबल्स आर, तो वेजिटेबल्स क्या लिखा है, सॉरी वर्टिब्रेट्स, वेजिटेबल्स कहाँ से निकल निकल गया मुँह से, हो जाता है कभी कभी, ठीक है। तो मरीन वर्टिब्रेट्स, वर्टिब्रेट्स मतलब क्या होता है, वो ऐसे प्राणी जिनमें वर्टिब्रीज होती हैं, कशेरुकी जिनको कहा जाता है। आर, अब वर्टिब्रेट्स क्या है, प्लूरल है, आर प्लूरल है, पी सब्जेक्ट हो गया, प्ली वर्ब हो गई, दोनों प्लूरल हैं। आर वैल्यूएबल फॉर, तो वैल्यूएबल के साथ फॉर लगता है, ये भी सही है। मेनी रीजन्स, मेनी प्लूरल वो है, नंबर है, तो रीजन्स प्लूरल लिखा हुआ, तो इसमें कोई गलती मिली नहीं। अगर कोई गलती नहीं मिली तो फिर क्या होगा, नो Error होगा। देखो भैया ज़बरदस्ती गलती मत निकालना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा ना, फिर गलत हो जाएगा। आप ज़बरदस्ती गलती निकाले हो तो निकालो यार, नहीं हो तो काहे ज़बरदस्ती गलती निकाल रहे हो। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर सिक्स में, तो इसमें करना क्या है, स्टेटमेंट पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है, एक खाली जगह दी हुई है। तो thank you so dash for helping me with this project, इस प्रोजेक्ट में मदद, मेरी मदद करने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये तो आप लोग बोलते ही हो यार, थैंक यू वेरी मच, ठीक है ना, ये तो बोलते हो ना थैंक यू वेरी मच। अब देखो कभी कभी होता क्या है कि जो हम बोलते हैं वो टेक्निकली सही है कि नहीं है, ये भी तो चीज़ देखनी होती है, कभी कभी गलत भी होता है, तो हम इसको टेक्निकली देख लेते हैं क्या होता है।
थैंक यू, तो ये थैंक यू क्या हो गई, वर्ब हो गई है ना, वर्ब हो गई। थैंक यू ये ऑब्जेक्ट हो गया। कितना धन्यवाद देना है आपको, so dash, thank you so dash, तो यहाँ क्या होगा, अमाउंट आएगा। क्या बताना है आपको, अमाउंट ऑफ एक्शन, कितना शुक्रिया, कितना धन्यवाद, ये हो गया अमाउंट ऑफ एक्शन। तो कार्य करने की मात्रा को हम क्या कहेंगे, टू कहोगे, टू लगेगा नहीं, टू के साथ एडजेक्टिव लगाना पड़ेगा तो टू नहीं लग रहा। Thank you to, so to नहीं होगा ना, ये भी एडवर्ब है, सो भी एडवर्ब है, टू भी एडवर्ब है, दोनों लगेंगे नहीं। मेनी क्या आता है, मेनी नंबर में आता है तो मेनी लगेगा नहीं क्योंकि अमाउंट में चाहिए, मच आना चाहिए था। मोस्ट लगाना ही नहीं है अभी जब तक सुपरलेटिव डिग्री कोई ज़रूरत नहीं, क्या लगाना पड़ेगा, मच लगता है अमाउंट के लिए। अमाउंट ऑफ एक्शन मच होता है, अमाउंट ऑफ थिंग भी मच होता है, ठीक है। तो बस टेक्निकली भी यही आ सकता है वहाँ पे, बोलचाल में भी वही है, ठीक है। तो हमारा अगला क्वेश्चन है question number seven. Question number seven once more belonging to fill in the blanks. अच्छा, इसमें जो Filler लगाना है उसके पहले एंड दिया हुआ है। तो मैंने जब आपको एक बार पढ़ाया था, एक वीडियो पड़ा हुआ है, एक पूरा का पूरा वीडियो है जिसमें मैंने ये समझाया है कि हम खाली जगह भरने वाला क्वेश्चन कैसे करते हैं। तो उसमें मैंने बताया था कि दो वर्ड होंगे अगर एंड से जुड़े हैं या किसी कंजंक्शन से जुड़े होंगे तो जो यहाँ पे होगा उसी जैसा वर्ड यहाँ भी होगा। अगर ये पॉजिटिव सेंस का वर्ड है तो यहाँ भी पॉजिटिव सेंस का वर्ड होना चाहिए, ठीक है। सिम सेम नहीं होना चाहिए, सिमिलर होना चाहिए, ठीक है। तो हमें देखना है काइंड के साथ क्या लगा सकते हो, काइंड का सिमिलर, ठीक है, सेम नहीं। काइंड के बदले अब फिर ये मत लगा देना कि मर्सीफुल, ठीक है, ये नहीं आएगा। तो काइंड जैसा ही कोई पॉजिटिव एडजेक्टिव यहाँ पर लगाना है हमको। तो यहाँ सेंटेंस पढ़ लो, my niece is very kind and dash, यहाँ ऐसा ही वर्ड यहाँ भी आएगा। आगे लिखा है to everyone in the family, तो काइंड के साथ कैलस लगा दोगे, कैलस मतलब क्रूर होता है, निर्दयी, ये लग नहीं पाएगा। रूथलेस का मतलब भी होता है अनकाइंड, जेनरस का मतलब होता है उदार, जो दूसरों की बहुत मदद किया करता है। स्टर्न मतलब बहुत सख्त, तो ये निगेटिव में जा रहा है। तो काइंड के साथ क्या फिट हो रहा है, काइंड के साथ फिट हो रहा है जेनरस, तो आपका आंसर कौन सा हो गया, थ्री हो गया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक। हमारा रहा ये क्वेश्चन नंबर एट। क्या है क्वेश्चन नंबर एट में देखते हैं। हम्म, फिर खाली जगह भरने के लिए दे दिया है, ठीक। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट में क्या है, देखो फिर खाली जगह भरने को दे दिया। तो देखो क्या लगाना है यहाँ पर। तो शुरुआत करते हैं, hardly had I called him dash my mother started screaming. तो अब देखो यहाँ जानते हो एक पेयर वाला Filler है। पेयर वाले Filler में क्या होता है कि जैसे हम लोग देखते हैं नो सोनर के साथ हम क्या यूज करते हैं, दैन यूज करते हैं, ठीक है। नो सोनर के साथ क्या लगता है, दैन लगता है। हार्डली और स्कार्सली के साथ क्या यूज किया जाता है, हार्डली हो गया, स्कार्सली हो गया, इन सब के साथ क्या यूज किया जाता है? इनके साथ हम लोग यूज करते हैं व्हेन यूज करते हैं, ठीक है। इसी तरह से मान लो नॉट ओनली लगा होता है तो क्या यूज करते हैं? नॉट ओनली दिया होता है तो दूसरा वाला पेयर जो होता है इसका फिक्स वाला वो क्या होता है? बट आल्सो होता है, ठीक है। ऐसे ही अगर नाइदर लिखा होगा तो नाइदर के साथ क्या यूज करेंगे हम लोग? नॉर यूज करेंगे। आइदर होगा तो और यूज करेंगे, वेदर होगा तो और यूज करेंगे, जूनियर सीनियर होगा तो टू यूज करेंगे। तो ये सारी तमाम सारी चीज़ें होती हैं। तो हार्डली स्कार्सली के साथ क्या यूज किया जाता है? व्हेन यूज किया जाता है, ये फिक्स है। तो यहाँ क्या लिखा है? Hardly had I called him, यहाँ क्या लगाना है? व्हेन। तो आपका आंसर कौन सा हो गया? ये पहला वाला आंसर हो गया व्हेन, ठीक, क्लियर हो गई बात। अब आगे आ जाओ क्वेश्चन नंबर नाइन में। हम्म, क्वेश्चन नंबर नाइन में कुछ पार्ट अंडरलाइन करके दिया हुआ है और पूछ रहे हैं कि इसकी जगह पर क्या होना चाहिए, ठीक है। Improvement का क्वेश्चन है। तो दिया है कि द एटीथ, एटीन्थ सेंचुरी, मतलब अठारहवीं शताब्दी, eighteen century saw the middle classes becoming most prosperous, ठीक है। तो एटीन सेंचुरी ने देखा कि जो मिडिल क्लास है वो सबसे अमीर हो गया। नहीं तो ये सबसे अमीर नहीं हुआ था। एटीन सेंचुरी देखो, अ, फिफ्टीन सेंचुरी में, फोर्टीन फिफ्टीन सेंचुरी में मिडिल क्लास की राइज हुई थी, ठीक है। तो एटीन सेंचुरी में अचानक से वो सबसे अमीर नहीं हो गए थे जी, अ, बल्कि और अमीर, पहले की अपेक्षा ज़्यादा अमीर हो गए थे, ठीक है। तो, अ, यहाँ पे हमें क्या करना है कि मोर प्रॉस्परस, और सा यहाँ लिखा ना, अ, एटीन सेंचुरी ने देखा, सा, सा के बाद किसको देखा? मिडिल क्लास को। तो अब यहाँ जो वर्ड लगाओगे वो क्या होगा? बिकम या बिकमिंग, दो चीज़ हो सकती है, क्योंकि ये जो सा लिखा है इसके बाद या तो हम I N G form use करेंगे या तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे। बेयर इन्फिनेटिव यूज की जाती है, उसके पहले टू नहीं लगता है। तो बिकम, बीन नहीं लगा सकते हो, ये थर्ड फॉर्म हो जाएगी, ये लगेगा नहीं। और बिकम मोर, ये बिकम मोर प्रॉस्परस ये तो ठीक है, बिकेम ये सेकेंड फॉर्म में नहीं आएगा, ठीक है ना। मिडिल क्लास को, अ, मोर प्रॉस्परस होते हुए, तो ये जो बिकमिंग है ना, होते हुए, या तो बिकमिंग होता या तो बिकम होता। अब यहाँ इस वाले सेंटेंस में जो गिवन सेंटेंस है उसमें क्या मिस्टेक है, इसमें बिकमिंग तो ठीक है लेकिन मोस्ट गलत है, ठीक है। और नीचे आ जाओ तो यहाँ पे मोर लिखा है लेकिन इसके साथ बीन गलत है। यहाँ बिकम सही है, मोर सही है, दोनों सही हैं। यहाँ बिकेम गलत हो गया, ठीक है, उससे मोस्ट भी गलत है यहाँ पर। क्लियर बात समझ में आ गई। तो अब इसका आंसर कौन सा हो गया जानते हैं, आपका आंसर हो गया थ्री वाला, ठीक है। अब आगे आ जाओ क्वेश्चन नंबर टेन में, देखो क्या है क्वेश्चन नंबर टेन।
आओ क्वेश्चन नंबर टेन है साइनोनीम। किसका सिनोनीम है? देखो एक अंडरलाइन किया हुआ वर्ड है, उसी का सिनोनीम है। तो अब ऐसे ही डायरेक्ट मीनिंग नहीं निकालनी है हमको। अगर सेंटेंस में दिया हुआ है तो आपको ये पूरा सेंटेंस पढ़ के इसकी कंटेक्चुअल मीनिंग निकालनी होगी। यहाँ कंटेक्ट, किस कंटेक्स्ट में वो वर्ड यूज किया गया है। तो देखो लिखा है this medicine can make you feel, ये दवा खाओगे तो आपको क्या फील होगा? लेथर्जिक और डिज्जी। डिज्जी का मतलब क्या होगा? आपको चक्कर आएगा। तो लेथर्जिक का मतलब क्या होगा? आलस्य आएगा, सुस्ती आएगी। तो सुस्ती, तो सुस्ती के लिए क्या वर्ड यूज करोगे? इसका साइनोनीम यूज करना है, याद रखिएगा सुस्ती के लिए। तो इनएक्टिव, इनएक्टिव का मतलब क्या हो गया? एक्टिव का अपोजिट। तो लेथर्जिक जो होता है वो क्या होगा? आ, वो सुस्त होता है। एक्टिव का मतलब क्या होता है? सक्रिय होता है, तो उसका अपोजिट हो गया। इसके पहले इनएक्टिव लगा दोगे तो इसी का अपोजिट हो जाएगा, ठीक है। तो लेथर्जिक और इनएक्टिव, तो इनएक्टिव आपका आंसर हो गया कि नहीं हो गया? निष्क्रिय, सुस्त, ढीला ढाला, लेजी, आलसी, ठीक है। तो ये हो गया आपका आंसर लेथर्जिक का कौन सा? इनएक्टिव। बाकियों की मीनिंग देख लो। काइनेटिक का मतलब क्या होता है? गतिशील, जिसमें मूवमेंट होता है। विवेशियस का मतलब क्या होगा? एकदम जिंदा दिल, लाइव टाइप का होता है। कुछ लोग बड़े खुश मिजाज होते हैं, तो विवेशियस मतलब वही खुश मिजाज समझ लो। मिस्टीरियस मतलब रहस्य में, तो ये कोई हमारे आंसर नहीं होंगे, यही होगा लेजी का साइनोनीम, ठीक है। तो दस क्वेश्चन हो गए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। ये क्या कह रहा है? वन वर्ड सब्सटीट्यूशन की बात कर रहा है। किसका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन? ये पूरा स्टेटमेंट दिया हुआ है। स्टेटमेंट क्या है? द साइंस और art of political government. Political government की आर्ट या पॉलिटिकल गवर्नमेंट के साइंस को क्या कहते हैं? पॉलिटिक्स कहते हैं, ठीक है, समझ गए। अब बात आई और की, तो सोशियोलॉजी क्या होगा? सोशल बिहेवियर का साइंस होता है। इकोनॉमिक्स क्या होता है? इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती हैं। थियोलॉजी क्या होता है? इसको कहते हैं धर्मशास्त्र, ठीक, धर्म से रिलेटेड चीज़ों को पढ़ना, अध्ययन करना, वो थियोलॉजी हो जाएगी। बात समझ गए, ठीक है। अब आगे आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। क्या है? देखो इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड यहाँ पे दिया हुआ है, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, किसकी स्पेलिंग सही है? तो एक ही वर्ड है, ये पूरे चारों एक ही वर्ड हैं, उसमें तीन गलत स्पेलिंग में है, एक सही स्पेलिंग में है। तो सही स्पेलिंग क्या होती है प्रोमिनेंट की, पहले ये आप समझ लीजिए। पी आर हो ओ होगा, प्रो होगा, फिर एम आई होगा, मी, प्रोमी, उसके बाद एन ई एन टी होगा, एन ई एन टी होगा, ये होता है prominent. P R O M I N E N T, तो ये P R O M I N E N T, ये ऑप्शन आपका सही होगा, बाकी सबकी स्पेलिंग गलत है। तो यहाँ प्रोमिनेंट में ये गलती हो गई और ए लगा हुआ है ये गलती हो गई यहाँ प्रोमिनेंट में। अब देखो भैया, ये देखो, ये देखो, यहाँ गलती हो गई। अब प्रोमिनेंट में यहाँ तक सही था तो यहाँ ए वाले में गलती हो गई, ठीक है। बाकी तीनों में गलती है, केवल टू वाला है जिसकी स्पेलिंग पूरी की पूरी सही है, ठीक है। अब आगे आ जाओ क्वेश्चन नंबर थर्टीन में। तो ये थर्टीन क्या है? थर्टीन में देखो एडीएम दिया हुआ है, ठीक। एक एडीएम इसके पहले आ चुका है लायंस शेयर, और ये दूसरा वाला एडीएम आ गया through thick and thin. Through thick and thin का मतलब क्या हुआ? मोटे पतले के दौरान नहीं होगा, थिक माने मोटा होता है, थिन माने पतला होता है। अब ये मत पतले कहना कि मोटे पतले के दौरान, इसका मतलब through and through thick and thin का मतलब क्या होता है? सुख में भी दुख में भी, ठीक है। जैसे कुछ दोस्त होते हैं, सच्चे दोस्त की यही पहचान होती है, वो हमेशा सुख में भी आपके साथ रहेगा, दुख में भी आपके साथ रहेगा। तो थ्रू थिक एंड थिन का मतलब क्या हुआ? In good and bad times, हमेशा गुड टाइम्स में भी बैड टाइम्स में भी आपका साथ देगा, ठीक है। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो फोर्टीन में क्या है? एंटोनीम का क्वेश्चन है। अब किसका एंटोनीम पूछा है? सैलिएंट का। सैलिएंट क्या होता है? आप लोगों ने एग्जाम देते समय जब एकेडमिक के एग्जाम दे रहे थे, ठीक है, अभी नहीं, कंपटीशन वाले में भी कभी-कभी आ जाता है। हम्म, एकेडमिक में इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। जब हम डिस्क्रिप्टिव आंसर लिखते हैं तो उसमें दिया होता है कि give the salient features of national movement, ठीक है, या salient features of Dandi march, ऐसे कुछ इस तरह के दे दिए जाते हैं। Salient features of developing countries, तो ये होता है। सैलिएंट का मतलब क्या हुआ? महत्वपूर्ण, प्रमुख। हिंदी में क्या कहते हो? सैलिएंट फीचर्स का मतलब प्रमुख विशेषताएं, ये हो गया प्रमुख विशेषताएं। तो प्रमुख का मतलब क्या हो गया यहाँ पे? इम्पोर्टेंट हो गया। प्रमुख का मतलब क्या हुआ? इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंट विशेषताएं कौन सी हैं, ठीक है, ये आ गया इम्पोर्टेंट। तो चीफ, चीफ क्या हो गया? ये तो प्रमुख ही हो गया, तो ये तो सिनोनिम हो गया। रिमार्केबल मतलब उल्लेखनीय होता है, तो ये तो साइनोनिम हो गया। इमिनेंट का मतलब प्रमुख होता है, ये भी साइनोनिम हो गया। तो जो साइनोनिम है वो आंसर नहीं होंगे, ठीक है। अब एक बच्चा इनसिग्निफिकेंट, इनसिग्निफिकेंट मतलब महत्वहीन, जिसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं होता है, तो यही आपका क्या बन गया? एंटोनिम, तो यही आपका आंसर बनेगा। क्लियर, ठीक है। अब आगे आ जाओ क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन फिर वही अंडरलाइन किया हुआ है, ये देख लो। अगर इसमें कोई गलती नहीं है तो नो Improvement, अगर गलती है तो देखना होगा कि उसकी जगह पर सही क्या होगा। इसके लिए आपको स्टेटमेंट पढ़ना पड़ेगा। और स्टेटमेंट क्या है? स्टेटमेंट यह है I don't know, यहाँ तक तो कोई गलती नहीं है, I don't know, ये तो फ्री हो गया। वाई ही इज, ये भी सही है। उसके बाद लिखा है सच सीक्रेटली, अरे यार सीक्रेटली मतलब होता है ना चुपचाप, ठीक है ना, या चुपके से। सीक्रेटली का मतलब क्या हो, जैसे हम कहते हैं he crept in my room secretly, मतलब क्या हुआ, वो चुपके से मेरे कमरे में आ गया। तो चुपके से क्या होता है, ये होता है मैनर, ठीक है, मैनर काम करने का ढंग है। अब यहाँ कह रहे हैं why he is, he is, he की विशेषता बताओगे तो मैनर थोड़े लगाओगे, तो, तो मैनर गलत हो जाएगा। ही की विशेषता बता रहे हैं, नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताने के लिए क्या यूज करते हैं, एडजेक्टिव यूज करते हैं, और सीक्रेटली क्या है, एडवर्ब है, इसका मतलब ये है गलत। तो अब सीक्रेटली का अगर एडजेक्टिव आप बनाओगे तो सिक्रेटिव हो जाएगा। सिक्रेटिव का मतलब क्या होता है, ऐसा व्यक्ति जो अपनी बातों को अपने पास ही रखता है, दूसरे से बताता नहीं, ठीक है, छुपा के रखने वाला सिक्रेटिव होता है, सीक्रेटली नहीं होता, ठीक है। तो अब आ जाओ, तो ही की विशेषता बतानी है, इज लगा हुआ है, ठीक है, सच के साथ सीक्रेटली का सिक्रेटिव हो जाएगा, और सच नहीं लगेगा तब क्या हो जाएगा, सो सिक्रेटिव हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सच नाउन के लिए लगता है, बिना नाउन के नहीं यूज किया जाता है। तो पहला ऑप्शन देखो आर, तो आर गलत है, ही के साथ आर नहीं लगा सकते हो, नो Improvement हो नहीं सकता क्योंकि स्टेटमेंट गलत है। अब लिखा है मेनी सिक्रेटिव, तो मेनी भैया मेनी नंबर कहाँ से आ जाओगे यार, सिक्रेटिव के पहले एडजेक्टिव के पहले नंबर कहाँ से लगाओगे, तो ही इज सो सिक्रेटिव ये होगा, why he is so secretive, आपका आंसर कौन सा होगा, ये आंसर हुआ फोर, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की ओर। तो ये सिक्सटीन में क्या करना है आपको, फिर देखिए फिर वही बॉक्स बना हुआ है, ये खाली जगह देख लो, ठीक है। तो यहाँ बताना है कि the dash of knife in his hand made her sick, तो यहाँ दिखाना है साइट, ठीक है। तो यहाँ साइट का मतलब क्या हुआ, साइट का मतलब दृश्य, चाकू का सीन, चाकू का दृश्य देख करके यही उसकी रूह कांप गई बेचारे की, ठीक है। तो अब देखो इसमें हम लोगों को साइट कई तरह के, एक ये साइट है, एक ये साइट है, ये स्लाइट है, ये साइट है। तो पहले आपको सारे साइट में डिफरेंस बता दें कि कौन सा क्या होता है। S I T E site, site का मतलब होता है ना कार्यस्थल जहाँ काम चल रहा हो, ये ठेकेदारों का मतलब क्या हुआ, वर्क प्लेस, क्या होता है वर्क प्लेस। ये इंजीनियर्स और ठेकेदार ये जो होते हैं इन लोगों के लिए, जैसे कोई मिस्त्री है उसका कहीं काम लगा हुआ है तो घर पे क्या कहते हैं साइट पे जा रहे हैं, मतलब जहाँ काम चल रहा है वहाँ जा रहे हैं, इंजीनियर है ठेकेदार है तो वो कहते हैं साइट पे जा रहे हैं, तो ये वर्क प्लेस के लिए होता है। S I G S T जो साइट होता है इसका मतलब होता है सीन, दृश्य, आंखें जो देखती हैं वो वाला हो गया, ठीक है। और S L I G S T slight मतलब बहुत जरा सा, थोड़ा सा, तनिक सा, ये अमाउंट में आता है। स्लाइट का मतलब क्या हो गया, लिटिल, बहुत जरा सा, नन। और S C I T cite का मतलब होता है ना कोट करना, ये साइट कौन सा होता है, जैसे कोई ये बोलता है कि गीता में कृष्ण ने कहा है, तो आप कोटेशन दे रहे हो ना कि तो कृष्ण की बात करें तो कोट करना जो होता है, कहीं से कोटेशन देना, उद्धरण देना, वो ये साइट होता है। अब अपने यहाँ आ जाओ, the sight of the knife मतलब क्या हुआ, चाकू का दृश्य, चाकू का सीन, आंखों को, मतलब जब उसकी आंखों के सामने चाकू का सीन पड़ा तो वो क्या हो गई, मेड हर सिक, मतलब वो एकदम उसकी हालत खराब हो गई। तो कौन सा साइट होगा, S I G S T वाला होगा, सीन के सेंस में है ये, दृश्य के सेंस में है, तो आपको ये वाला साइट लगाना होगा, ठीक है। अब आगे आ जाओ क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में। तो सेवनटीन क्या है, वंस मोर, वही डब्बा, हम्म, The dash needs of the inhabitants, लिखा यहाँ का, यहाँ पे एडजेक्टिव यूज करोगे। Dash needs of the inhabitants seem to be fruit, क्या क्या है उनकी ज़रूरतें, क्या हैं? फ्रूट है, आइस्ड ड्रिंक्स हैं और शाइनी बूट्स हैं और लॉटरी टिकट्स हैं। ठीक है, वहाँ के इनहेबिटेंट्स की ऐसी नीड्स हैं, तो बड़ी अजीबोगरीब है, समझ में नहीं आ रहा भैया क्या है। फ्रूट है, आइस्ड ड्रिंक्स हैं, अच्छा शाइनी बूट्स हैं, लॉटरी टिकट्स हैं, चलो ठीक, कोई बात नहीं। तो ये क्या हो गई, उनकी मेन ज़रूरतें होंगी। मेन ज़रूरतें के लिए अब यहाँ पे क्या वर्ड लगाओगे, एमिएबल का मतलब क्या होता है, एमिएबल एम से बना हुआ है और एमिएबल का मतलब होता है मित्रवत, मिलनसार, जिसको हम आराम से खुश कर सकते हैं। ठीक है, ये हो गया। इस प्रिंसिपल में पी एल ई जब होता है, इस प्रिंसिपल का मतलब क्या होता है, सिद्धांत। तो ये सिद्धांत ज़रूरतें नहीं होगा, ये तो गलत हो जाएगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। अब इनविंसिबल का मतलब जिसको जीता नहीं जा सकता, needs, invincible needs of the inhabitant नहीं होगा। तो यहाँ क्या होगा, principal needs of the inhabitants. Principal का मतलब, अरे प्रिंसिपल स्कूल के प्रिंसिपल की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, ये प्रिंसिपल का मतलब क्या हुआ, मुख्य, प्रमुख। तो उनकी प्रमुख ज़रूरतें, ये नीड्स लिखा है ना, तो उनकी प्रमुख ज़रूरतें, तो क्या होगा, प्रिंसिपल नीड्स। तो, तो चौथे नंबर वाला ऑप्शन आपका सही होगा। अब आ जाओ एटीन्थ नंबर पे। एटीन्थ में फिर ब्लैंक, ब्लैंक दिया हुआ है। भाई कितना ब्लैंक वाले क्वेश्चन आए हैं जी, भरमार। मुझे तो लग रहा है छः सात छः क्वेश्चन के साथ क्वेश्चन करीब हो गया ब्लैंक वाले ही। चलो क्या करना है हमको, देयर आर गुड पॉइंट्स, यहाँ तो ठीक है, तो ईच साइड, ठीक हर साइड कुछ गुड पॉइंट्स हैं, and we need more dash people that are willing to look at them from all angles. ठीक है, तो यहाँ हमें पीपल की विशेषता लेनी है। कैसे लोग, कैसी विशेषता पीपल की, याद रखना पीपल के पहले लगाना है, तो कैसे पीपल चाहिए आपको। यूबिक्विशस पीपल का मतलब क्या हुआ, ये तो ओमनी प्रेजेंट होता है। ओमनी प्रेजेंट का मतलब सर्वत्र जो व्याप्त होता है, जो हर जगह पाया जाता है, यूबिक्विशस कहते हैं उसको, तो ये सर्वत्र, तो यूबिक्विशस पीपल तो नहीं होगा, ठीक है, तो ये गलत हो गया। अनबायस्ड पीपल, ये बहुत सही लग रहा है। अनबायस्ड का मतलब जिसके अंदर कोई पक्षपात, कोई भेदभाव नहीं होता। दे आर गुड पॉइंट, तो ये हो गया we need more unbiased people, ठीक है, जो दोनों ओर से भला चाहते हो, अच्छा चाहते हो, तो अनबायस्ड होगा, यही आपका आंसर होगा। अनडिटर्मिन्ड पीपल का मतलब होता है जो दृढ़ निश्चय जिनके अंदर नहीं होता, जिनके इरादे पक्के नहीं होते, मजबूत नहीं होते, तो यहाँ वीक लोगों की ज़रूरत नहीं है। अनएडॉर्न्ड, तो एडॉर्न्ड का मतलब क्या होता है, सजाना किसी को, एकदम डेकोरेट करना, तो अनएडॉर्न्ड पीपल ये पीपल की एडजेक्टिव ही नहीं बन सकती है, तो ये लगेगा नहीं। अनडिटर्मिन्ड पीपल की एडजेक्टिव थी, लेकिन यहाँ ज़रूरत नहीं है इसकी, अनबायस्ड ही आपका आंसर होगा सुटेबल। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 29 पे, क्या है जी 29 में, हम्म, फिर वही खाली जगह, देखो हद हो गई है आज तो।
अबाउट थ्री इयर्स एगो, करीब तीन साल पहले की बात है, एन ओल्ड मैन, एक बूढ़े बुजुर्ग आदमी थे, डैश नेम वाज पॉल, जिनका नाम पॉल था। तो यहाँ क्या लगाओगे, जिनका नाम, जिनका के लिए क्या होगा, होम नेम लगाओ सबके साथ नेम, देखें किसके साथ लगता है। होम नेम, हु नेम, तो होम नेम हु नेम नहीं होगा। व्हिच नेम, तो व्हिच नेम का मतलब वो कौन सा नाम, तो ये भी ठीक नहीं हो गया। हुज नेम, जिसका नाम पॉल था, ये ठीक है, जिसका नाम पॉल था, तो ये चौथा वाला आंसर सही होगा, ठीक है, जिसका नाम पॉल था, ठीक। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में। तो क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में, Error से रिलेटेड है, बड़ी देर बाद एक Error का क्वेश्चन फिर से मिला। तो इस पूरे पोर्शन में कहाँ Error हो सकता है, देखो इन मेनी प्लेसेस, बहुत सारी जगहों में restoring mangrove forests can be an extreme effective strategy. Effective strategy, strategy क्या है, नाउन है, इफेक्टिव क्या है, एडजेक्टिव है। तो एक्सट्रीम क्या होना चाहिए, एडवर्ब होना चाहिए। तो एडवर्ब होगा तो एक्सट्रीम नहीं होगा, क्या होगा, एक्सट्रीमली इफेक्टिव स्ट्रेटजी होनी चाहिए। तो एक्सट्रीम जहाँ लिखा होगा वो गलत होगा, एक्सट्रीम इफेक्टिव स्ट्रेटजी गलत है, एक्सट्रीमली इफेक्टिव होना चाहिए। आंसर आपका कौन सा हो गया, फोर हो गया, ठीक है। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से। तो इस क्वेश्चन को तो भली भांति जानते हो ना, एक पैसेज दिया होगा, इस पैसेज में कुछ खाली जगहें होंगी, जो जो खाली जगहें होंगी उन उन जगहों को आपको फिल करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं इसको। तो ये करने के पहले क्या करना होगा आपको, एक बार इसे पूरा पढ़ना पड़ेगा, बिना पढ़े तो नहीं हो पाएगा, ठीक है। चलो, दिया है डिफरेंट फूड्स, डिफरेंट फूड्स, देखना डिफरेंट के साथ फूड्स क्या है, प्लूरल में दिया हुआ है, बातें बताते चलेंगे। तो different foods in dash food, अब ये देखना फूड क्या है, सिंगुलर में है, ये फूड्स देखना प्लूरल में है, और ये फूड क्या है, सिंगुलर में है, ठीक। तो ये मत सोचना कि यहाँ डिफरेंट लगा था हम यहाँ भी डिफरेंट ठोक देंगे, तो नहीं, ऐसा नहीं होगा। यहाँ देखो डिफरेंट के साथ न्यूट्रिएंट्स प्लूरल दिया हुआ है, ठीक है, तो यही यहाँ पे डिफरेंट नहीं लगाना है, ये तो बिल्कुल मत लगाना, यही समझाने के लिए कह रहे थे। आप देखो different foods in dash food group, अब यहाँ फूड सिंगुलर है तो कुछ ऐसा लगाना होगा यहाँ पे जिसके बाद सिंगुलर आना है, फूड नाउन है तो यहाँ एडजेक्टिव चाहिए, हैव डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स। अच्छा, आगे लिखा कि पिकिंग एंड असर्टमेंट, ठीक, तो आप एक कोई चीज़ पिक कर लीजिए, चुन लीजिए, picking and assortment within every food group, किसी भी फूड ग्रुप में आप एक चीज़ ले लीजिए, ठीक है। डैश द वीक, मतलब पूरे सप्ताह भर अगर आप उसको खाते हैं तो विल हेल्प यू, तो इससे आपको मदद मिलेगी, will help you get dash nutrient, तो इससे आपको अलग अलग तरह के न्यूट्रिएंट मिल जाएंगे, तो न्यूट्रिएंट का एडजेक्टिव यहाँ लगाना है हम लोगों को, ठीक है।
फॉर एग्जाम्पल उदाहरण के लिए चूज सी फूड, आप सी फूड ले लीजिए, dash of meat twice a week, तो एक सप्ताह में दो बार आप सी फूड खाइए, ठीक है, सी फूड खाइए, किसके बदले में, मीट के बजाय आप सी फूड खाइए सप्ताह में कितनी बार, ट्वाइस अ वीक, सप्ताह में दो बार। तो यहाँ पे जो भी वर्ड लगाओगे क्या लगाओगे, जिसके, जिसके साथ ऑफ लग सकता हो, ठीक। तो इन्होंने कहा कि मीट की जगह पर सी फूड लीजिए, तो मीट की जगह पर सी फूड क्या होगा, तो अब वहाँ पे ढूंढेंगे हम लोग कौन सा ऑप्शन दिया, इंस्टेड ऑफ वगैरह, या ये इन द प्लेस ऑफ दिया हो, इन ल्यू ऑफ दिया हो, ऐसा कोई वर्ड यहाँ आ सकता है। आगे लिखा the variety of foods will make dash meal more interesting too. तो जब वेराइटी आप चेंज करोगे, हर बार कुछ वेराइटी बदलोगे, तो ये आपका जो फूड है वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग, आपका जो मील है वो थोड़ा इंटरेस्टिंग भी हो जाएगा। तो आपका यहाँ पे आपका के लिए क्या लगाओगे, योर हो जाएगा, ठीक है। तो योर ऐसे लगेगा, या आवर लगा लो, ऐसे भी हो सकता है, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम लोग एक एक करके इसको सॉल्व करने के लिए। तो पहले में क्या दिया इन्होंने कि different foods in dash food group. तो अब यहाँ पे ध्यान रखना कि ये फूड ग्रुप क्या है, सिंगुलर में लिखा हुआ है। अगर वेरियस लगा दूं तो ये प्लूरल हो जाएगा, तो ये लगा, नहीं लगा पाएंगे। एवरीबडी फूड ग्रुप नहीं होगा जी, एवरी डे फूड ग्रुप होता तो हो सकता था। अब यहाँ लिखा ईच फूड ग्रुप, ये हो सकता है। अदर फूड ग्रुप के साथ प्लूरल नाउन आएगा तो ये भी नहीं आ पाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा, ईच फूड ग्रुप हुआ। क्लियर। अब आगे आ जाओ अगले में, Filler नंबर टू पे। तो Filler नंबर टू में क्या है देखते हैं। Filler नंबर टू ये दिया हुआ है, डैश है। तो इन्होंने कहा कि आप कोई भी एक असॉर्टमेंट ले लीजिए, किसी भी फूड ग्रुप से ले लीजिए, डैश द वीक, और उसको क्या करते हैं, सप्ताह भर फॉलो करिए। तो सप्ताह भर फॉलो करिए तो क्या होगा, complete week, complete the week होगा, बिटवीन द वीक होगा, या थ्रू आउट द वीक होगा, या एवरी वीक होगा। एवरी लगा दोगे तो ये दा नहीं लग पाएगा ना, ये दा जो दा लगा हुआ इस वजह से एवरी नहीं लगेगा। एवरी वीक होता, एवरी द वीक नहीं होगा, तो दा लगने के नाते एवरी कट गया, वो वीक लग, अब यहाँ पे दा लगा हुआ है तो एवरी कट गया, एवरी नहीं लगा पाओगे, ठीक है। तो ये आंसर भी गया, बिटवीन द वीक ये भी गया, ठीक है। कंप्लीट वीक नहीं होगा, बल्कि क्या होगा, थ्रू आउट द वीक, पूरे सप्ताह भर के लिए क्या लगोगे आप, थ्री वाला लगाओगे। अब आ जाओगे क्वेश्चन नंबर थ्री पर, ठीक है। तो Filler नंबर थ्री में क्या पूछ रहे हैं, ये देखो यहाँ दिया है गेट डैश न्यूट्रिएंट्स, ठीक। ध्यान देना न्यूट्रिएंट में क्या लगा हुआ, ये एस को ध्यान देना, न्यूट्रिएंट्स दिया हुआ है, ठीक है। तो टू न्यूट्रिएंट्स अब नंबर में आना चाहिए ना, टू न्यूट्रिएंट्स नहीं होगा, टू एडवर्ब है और इसके साथ एडजेक्टिव आना चाहिए, जबकि ये नाउन है तो ये नहीं लगेगा। ऑलमोस्ट न्यूट्रिएंट्स बिल्कुल गलत है। वेरी न्यूट्रिएंट्स, इसके बाद भी प्लूरल नाउन नहीं लगेगा। मेनी न्यूट्रिएंट्स, देखो यहाँ प्लूरल नाउन है, इसके लिए यहाँ मेनी ही लग सकता है और कोई नहीं लग सकता, ठीक है। अब आगे आ जाओ, अगले वाले में ऑफ लगा हुआ है, ठीक है, तो ऑफ किसके साथ लग सकता है इसमें से, ठीक है, आ जाओ। एग्जाम्पल के लिए अगर आप सी फूड लेते हो किसकी जगह पर, मीट की जगह पर सप्ताह में दो बार, तो की जगह पर, उसके स्थान पर, तो रिप्लेस के बाद ऑफ यूज नहीं होता है तो ये लग नहीं पाएगा। इंस्टेड के बाद ऑफ लगता है, के बदले में ये ऑफ दिया हुआ है, ठीक है, तो ये तो सही लग रहा है। अवे ऑफ यहाँ तो लेना देना नहीं है, डिस्पाइट के बाद ऑफ लगता नहीं है तो ये भी नहीं लग पाएगा, तो एक ही ऑप्शन बचा आपका इंस्टेड, ठीक है। ऑफ यहाँ लगा हुआ है, इंस्टेड यहाँ से ले लो, इंस्टेड ऑफ लगा लो, आपका Filler कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब आ जाओ सिक्स नंबर पे, सिक्स यहाँ से जी फाइव नंबर पे, ठीक है। तो ये आपका हो गया नंबर फाइव। इसमें आखिरी वाला ये वाला भरना है आपको। तो अब बताओ इसमें तो विल मेक योर फूड क्या होगा, will make your food, your ये वाला योर्स, ये वाला तो कभी लगता ही नहीं है, और ये योर्स जब लगा होता तो अगर ये मील ना लगता तब लग जाता। ये योर्स जो है ना ये एक्चुअली प्रोनाउन होता है, ये पजेसिव प्रोनाउन है, इसके बाद नाउन अगर लगाओगे तो नहीं लगेगा, तो इसलिए गलत हो गया, ये योर्स नहीं लगेगा। और यू की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ मील लिखा है तो योर फूड होना चाहिए, तो आपका आंसर कौन सा होगा, ये वाला योर होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोगों ने टू वाले के भी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस कर लिए, ठीक है। कितने सेट हो गए हम लोगों के, कुल हो गए सेट टू, तो कुल क्वेश्चन कितने हो जाएंगे सब में ट्वेंटी फाइव, मतलब पचास क्वेश्चन कर चुके हैं, ठीक है। तो mts 2021 के दो पेपर हम लोग लगा चुके हैं और ऐसे ही हफ्ते में कम से कम चार पेपर हम लोग लगाएंगे। टारगेट रहेगा सप्ताह में चार, कम से कम तीन, ठीक है, चार, तीन चार तीन चार ऐसे हम लोग लगाएंगे। और बीच बीच में vocab वगैरह से रिलेटेड कुछ और चीज़ें हम लोग धीरे धीरे बीच बीच में करते रहेंगे क्योंकि उनकी भी ज़रूरत है, ठीक है। तो ये सेशन आप लोगों को कैसा लगा इस बारे में अपनी राय दीजिएगा। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट सेशन में और 5 July के सेट नंबर थ्री को लेकर के इवनिंग बैच वाले को, ठीक है। तो आ, वेट करिए, कल देखो यही देते हैं या कुछ और देते हैं। कल छब्बीस जनवरी है, तो आप लोगों को छब्बीस जनवरी गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं और बहुत बढ़िया से गणतंत्र दिवस मनाइए। अब हम वहाँ, ये हमारा सौभाग्य था कि हमारे शहीदों ने हमको इस लायक बनाया कि हम गणतंत्र देश में निवास कर रहे हैं, ठीक है। तो उन सारे वीरों को, उन सारे शहीदों को बहुत बहुत श्रद्धांजलि, बहुत बहुत नमन और आप लोगों को बहुत सारी बधाइयाँ। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वाले में। Till then take care, thank you.